हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे क्लास 10th मैथमेटिक्स का जो चैप्टर नंबर 4 है द्विघात समीकरण, उसकी एक्सरसाइज 4.3। इस, इस एक्सरसाइज का हमने क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 पहले सॉल्व कर लिया है। आज हम क्वेश्चन नंबर 4 और बाकी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 4, 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु वर्षों में का व्युत्क्रम और अब से 5 वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग 1/3 है, उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। रहमान की वर्तमान आयु हमने मान ली एक्स वर्ष। एक्स वर्ष है, तो यहाँ पर लिखेंगे प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार जो प्रथम शर्त दी हुई है, 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु, 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु, 3 वर्ष पूर्व क्या हो, पहले क्या थी, हम जो वर्तमान आयु है उसमें से 3 घटा देंगे तो x माइनस तीन वर्ष, ये हो गई 3 वर्ष पूर्व। 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम, यहाँ पर लिखेंगे आयु का व्युत्क्रम। ये अब आ गया प्रश्न में व्युत्क्रम। ये व्युत्क्रम क्या होता है, जब हम ये हमारा आ गया 3 वर्ष पूर्व रहमान की आयु एक्स बटा तीन, इसका व्युत्क्रम यानी हम इसको 1 के बटे में लिख देंगे तो हमें आयु का व्युत्क्रम प्राप्त हो जाएगा एक बटे एक्स माइनस तीन वर्ष। ये आ गया हमारा आयु का व्युत्क्रम। इसी प्रकार 5, अब जो सेकंड कंडीशन दी हुई है शर्त, उसमें क्या है, 5 वर्ष बाद रहमान की आयु, 5 वर्ष बाद रहमान की आयु, 5 वर्ष बाद कितनी हो जाएगी, हम जो वर्तमान आयु है उसमें 5 वर्ष जोड़ देंगे, एक्स प्लस 5 वर्ष, और 5 वर्ष बाद आयु का व्युत्क्रम कितना हो जाएगा, व्युत्क्रम वही एक बटे एक्स प्लस पाँच वर्ष। अब प्रश्न में क्या है कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम और पाँच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम का योग कितना है? एक बटा तीन। तो यहाँ पर हम लिख देंगे पुनः प्रश्नानुसार तीन वर्ष पूर्व आयु का व्युत्क्रम एक बटा एक्स माइनस तीन और पाँच वर्ष पश्चात एक बटा एक्स प्लस पाँच, इनका योग कितना है? एक बटा तीन। एक बटा एक्स प्लस एक्स माइनस तीन प्लस एक बटा एक्स प्लस पाँच बराबर कितना दिया है प्रश्न में? एक बटा तीन। इनकी तिरछी गुना, इनके आपस में गुना करेंगे लय से लेने के लिए और इनको जोड़ देंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स माइनस तीन, एक्स प्लस पाँच। इधर एक्स प्लस पाँच एकम एक्स प्लस पाँच प्लस एक्स माइनस तीन बराबर एक बटा तीन। ब्रैकेट खोल देंगे, एक्स प्लस पाँच प्लस एक्स माइनस तीन बटा एक्स के गुना एक्स में एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस तीन की गुना एक्स में माइनस तीन x minus minus plus minus तीन पंजे पंद्रह बराबर एक बटा तीन। एक एक्स और एक एक्स प्लस के दो एक्स प्लस का पाँच और तीन माइनस का तो प्लस का दो बटे एक्स स्क्वायर पाँच पाँच एक्स प्लस का है और तीन एक्स माइनस का है तो प्लस का दो एक्स माइनस पंद्रह बराबर एक बटा तीन। अब फिर इनकी हम तिरछी गुणा कर देंगे तो तीन दूनी छः एक्स प्लस तीन दूनी छः बराबर x square plus two x minus पंद्रह। इनको इधर लाएंगे तो ये माइनस के हो जाएंगे, एक्स इनके चिन्ह बदल जाएंगे। जो इधर लाने पर क्या होता है, जो प्लस का होता है वो माइनस में बदल जाता है और जो माइनस का होता है वो प्लस में। X square plus two x minus पंद्रह माइनस छः एक्स माइनस छः बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर दो एक्स प्लस का है, छः एक्स माइनस का है तो माइनस चार एक्स माइनस पंद्रह और छः माइनस इक्कीस बराबर ज़ीरो। ये हमारी क्या आ गई, द्विघात समीकरण।
हम इसे द्विघाती सूत्र से भी हल कर सकते हैं, गुणनखंड विधि से भी हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं द्विघाती सूत्र से हल करना बता रही हूँ। यहाँ पर लिखेंगे द्विघाती सूत्र से। द्विघाती सूत्र में यहाँ पर x का गुण एक गुणांक है तो यहाँ पर a बराबर एक, b बराबर कितना, b का मान कितना है माइनस चार और c का मान माइनस इक्कीस। द्विघाती सूत्र आपको पता है, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए। इसमें मान रख देंगे तो x बराबर कितना आ जाएगा, माइनस माइनस चार plus minus under root minus चार का स्क्वायर माइनस चार गुना एक गुना माइनस इक्कीस बट्टा दो गुना एक। तो x बराबर आ गया माइनस माइनस प्लस चार प्लस माइनस अंडर रूट चार चौक सोलह प्लस सोलह माइनस माइनस प्लस इक्कीस चौक चौरासी बट्टा दो। X बराबर प्लस चार प्लस माइनस अंडर रूट सौ बट्टा दो। तो x का मान क्या आया, चार प्लस माइनस, ये प्लस यहाँ पर लिखें ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता। दस का सौ का वर्गमूल क्या होता है, दस बट्टा दो। आगे क्या लिखेंगे, एक बार धन चिन्ह लेने पर, एक बार ऋण चिन्ह लेने पर। यहाँ पर लिख लिया धनात्मक चिन्ह लेने पर और ऋणात्मक चिन्ह लेने पर। जब हम धनात्मक चिन्ह लेंगे तो x का मान क्या आएगा, चार प्लस दस बट्टा दो, तो x बराबर दस चार चौदह बट्टा दो, दो सत्ते चौदह। X का मान कितना आया, x बराबर आ गया सात प्लस का। एक आंसर हमारा ये आ गया। अब इसी प्रकार ऋण चिन्ह लेने पर एक्स बराबर चार माइनस दस बटा दो। एक्स का मान क्या आया? ये माइनस दस में से प्लस का चार गया तो माइनस छः बटे दो, दो तिया छः। एक्स का मान आ गया माइनस तीन। एक्स के दो मान आ गए। ये हमारा उत्तर गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आयु का मान कभी भी ऋणात्मक नहीं होता। आयु, दूरी, ऊंचाई, इन्हें हम ऋणात्मक नहीं मानते, ये इनका मान ऋणात्मक नहीं होता। कोई भी नहीं कहता कि उसकी आयु दस वर्ष है कि माइनस दस वर्ष है, माइनस पाँच वर्ष है, सब यही कहेंगे कि दस वर्ष है, पाँच वर्ष है, इसलिए ये हमारा मान गलत है। यहाँ पर आंसर लिखेंगे, चूँकि आयु का मान ऋणात्मक नहीं होता, अतः रहमान की वर्तमान आयु एक्स मानी थी हमें, एक्स का मान कितना है? सात वर्ष है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आ गया। प्रश्न नंबर पाँच, एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है। यदि उसको गणित में दो अंक अधिक और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिले होते तो उनके अंकों का गुणनफल दो सौ दस होता। उसके द्वारा दोनों विषयों में प्राप्त किए अंक ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर पाँच, माना शेफाली के गणित में प्राप्त अंक। हमने मान लिए, माना उसने गणित में एक्स अंक प्राप्त किए, तो अंग्रेजी में प्राप्त अंक। टोटल कितने अंक प्राप्त किए थे? तीस। अंकों का योग प्रश्न में दिया हुआ है तीस, तो अंग्रेजी में प्राप्त अंक कितने हो जाएंगे? अंकों का योग माइनस गणित में प्राप्त अंक, यहाँ पर लिख देंगे अंकों का योग माइनस गणित में प्राप्त अंक।
तो हम कितने आ, आ जाएँगे अंकों का योग कितना था? तीस। तीस में से हम गणित में प्राप्त अंक घटा घटा देंगे तो हमें अंग्रेजी में शेफाली ने कितने अंक प्राप्त किए वो आ जाएँगे। आ गया तीस माइनस एक्स। यहाँ पर लिखेंगे प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार क्या है? शेफाली को गणित में दो अंक अधिक और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिलने पर, और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिलने पर। गणित में कितने अंक हो जाएँगे अब? गणित में प्राप्त अंक। जब गणित में दो अंक अधिक मिलेंगे तो हम x में दो को जोड़ देंगे, x प्लस दो अंक आज हो जाएँगे। और अंग्रेजी में प्राप्त अंक कितने हो जाएँगे? अंग्रेजी में प्राप्त अंक तीन अंक कम मिले। अंग्रेजी में पहले कितने थे? तीस माइनस एक्स, तीस माइनस एक्स, इसमें से हम तीन और माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा? सत्ताईस माइनस एक्स इतने अंग्रेजी में। दोनों का गुणनफल कितना दिया हुआ है प्रश्न में? दो सौ दस। दोनों की गुणा कर देंगे, x प्लस दो और सत्ताईस माइनस एक्स बराबर कितना है? दोनों का गुणनफल दो सौ दस। एक्स की गुणा सत्ताईस में सत्ताईस x minus x square plus सत्ताईस दूनी चौवन माइनस दो एक्स बराबर दो सौ दस। सत्ताईस एक्स में से दो एक्स गया, दो एक्स माइनस का, इसको हम घटा देंगे तो पच्चीस x minus x square plus चौवन, ये इधर जाके हो जाएगा माइनस का, तो दो सौ दस माइनस चौवन।
पच्चीस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बराबर कितना बचा? एक सौ छप्पन। जब इसे इसमें से माइनस करेंगे तो एक सौ छप्पन बच जाएगा। ये एक्स माइनस का है, इसे हमें इसकी वैल्यू हमें प्लस में करनी है तो हम इन सबको उठा के इधर ले जाएँगे। इधर जाके ये माइनस का प्लस का हो जाएगा और पच्चीस एक्स माइनस पच्चीस एक्स हो जाएगा। एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स, ये प्लस का इधर का इधर ये एक प्लस एक सौ छप्पन बराबर ज़ीरो। ये हमारी क्या आ गई? द्विघात समीकरण। इसे हम हल करते हैं। अब क्या करेंगे हम, जो हमारी द्विघात समीकरण आई है इसे हम इसके हम गुणनखंड विधि से इसे हल करेंगे। यहाँ पर लिख देंगे गुणनखंड करने पर। आप चाहे तो द्विघाती सूत्र से भी हल कर सकते हैं। गुणनखंड करने पर समीकरण क्या है? एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस एक्स प्लस एक सौ छप्पन बराबर जीरो। इस एक्स का क्या गुणांक है? एक। गुणनखंड में हम क्या करते हैं, जो एक्स का गुणांक होता है और अचर पद की सबसे पहले इनकी हम गुणा करते हैं, तो एक गुणा एक सौ छप्पन बराबर एक सौ छप्पन आ जाएगा। एक सौ छप्पन को ऐसे दो भागों में बांटेंगे जिनका गुणनफल तो एक सौ छप्पन आए और यहाँ पर प्लस है तो जिनका योग पच्चीस एक्स आए, तो तेरह और बारह, तेरह और बारह के गुणा करेंगे तो एक सौ छप्पन और तेरह और बारह जोड़ने पर पच्चीस। यहाँ पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स प्लस बारह एक्स प्लस एक सौ छप्पन बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर माइनस तेरह एक्स, जब ब्रैकेट खुलेगा तो ये माइनस का हो जाएगा, माइनस बारह एक्स प्लस एक सौ छप्पन बराबर ज़ीरो। एक जोड़ा हमारा ये एक ये, यहाँ से एक्स बाहर आ जाएगा क्योंकि दोनों में एक्स कॉमन है, तो एक्स माइनस तेरह बचा, यहाँ से माइनस बारह बाहर ले लेंगे तो एक्स माइनस तेरह, बारह से इसे भाग करेंगे तो तेरह आ जाएगा बराबर ज़ीरो। ये सेम है तो इसे एक बार लिख लेंगे एक्स माइनस तेरह और एक्स माइनस बारह बराबर ज़ीरो।
यदि x माइनस तेरह बराबर जीरो तो x का मान क्या आ जाएगा, ये माइनस का इधर जाके प्लस का तेरह। एक आंसर हमारा ये आ गया। यहाँ पर लिखेंगे यदि x माइनस बारह बराबर जीरो तो x का मान क्या आ जाएगा, बारह। एक हमारा आंसर ये आ गया। आंसर हमारे दोनों सही हैं। इस क्वेश्चन में अब दो कंडीशन बनेंगी। पहली कंडीशन क्या होगी, जब गणित में अंक तेरह मिले, यहाँ पर हम लिखेंगे जब गणित में मिले अंक कितने, तेरह, तो अंग्रेजी में मिले अंक कितने होंगे, हम तीस में से तेरह को घटा देंगे, तीस माइनस तेरह बराबर कितने बचे, सत्रह अंक। एक हमारा आंसर ये आ गया। और दूसरा हम क्या लिखेंगे, जब गणित में मिले अंक कितने, बारह। एक बार हम तेरह ले लेंगे, एक बार हम बारह, एक्स की वैल्यू बारह ले लेंगे। एक हमारा ये कंडीशन हो गई, एक हमारी ये। जब गणित में मिले अंक कितने, बारह, तो अंग्रेजी में मिले अंक कितने होंगे, तीस में से बारह माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, अट्ठारह अंक। ये हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच सोल्व हो गया। प्रश्न नंबर छः, एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से साठ मीटर अधिक लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से तीस मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएं ज्ञात कीजिए। इसमें क्या दिया हुआ है कि एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से, ठीक है, जो ये विकर्ण है और ये छोटी भुजा पर निर्भर है कि उसकी छोटी भुजा से साठ मीटर अधिक लंबा है, और यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से तीस मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएं ज्ञात करें। तो हम यहाँ पर मान लेंगे, माना आयताकार खेत की छोटी भुजा एक्स मीटर है। क्वेश्चन नंबर छः, आयताकार खेत, ये हमारा क्या है? आयत। आयत में कितनी भुजाएँ होती हैं? दो। ये बड़ी भुजा और ये छोटी भुजा। इसी प्रकार ये बड़ी भुजा और ये छोटी भुजा। ये हमारा आयताकार, आयत का विकर्ण। ये कोण हो गया हमारा समकोण नब्बे डिग्री। यहाँ पर हम क्या मान लेंगे? माना आयताकार खेत की छोटी भुजा कितनी है? एक्स मीटर है। ये हमने मान ली एक्स मीटर। प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या दिया हुआ है? खेत का विकर्ण कितना दिया हुआ है? छोटी भुजा से साठ मीटर अधिक। ये हमारा खेत, ये विकर्ण है तो ये कितना दिया हुआ है? एक्स प्लस साठ मीटर, यानी छोटी भुजा से साठ मीटर अधिक, एक्स प्लस साठ मीटर। ये बड़ी भुजा है। बड़ी भुजा की लंबाई कितनी दी हुई है? बड़ी भुजा की लंबाई छोटी भुजा से तीस मीटर अधिक, तो कितनी हो जाएगी? एक्स प्लस तीस मीटर। ये हमारी बड़ी भुजा है, ये छोटी भुजा से तीस मीटर अधिक है। यहाँ पर लिख देंगे एक्स प्लस तीस, छोटी भुजा बड़ी भुजा, छोटी भुजा और बड़ी भुजा है हमारी ये। इसमें इतनी कंडीशन दी हुई है, तो जब और कंडीशन नहीं है तो अब क्या देखें हम, ये क्या बन गया हमारा समकोण त्रिभुज। इसका विकर्ण है, ये लंब है और ये आधार। तो इसमें हम यूज करेंगे पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय क्या में क्या होता है? जो कर्ण का वर्ग होता है वह किसके बराबर होता है?
आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग। इसमें विकर्ण कितना दिया हुआ है, एक्स प्लस साठ मीटर, ये हमारा दिया हुआ है विकर्ण, इसको यहाँ पर लिख देंगे एक्स प्लस साठ का होल स्क्वायर। आधार हमारा एक्स प्लस तीस यानी कि बड़ी भुजा और लंब एक्स मीटर यानी छोटी भुजा एक्स स्क्वायर। इसमें ये क्या है हमारा एक्स प्लस साठ का होल स्क्वायर यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर। यहाँ पर लिखेंगे चूंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसको हम सॉल्व करेंगे तो A square plus B square plus two A B, ये फॉर्मूला हम यहाँ लगाएंगे। ए स्क्वायर के एक्स स्क्वायर प्लस साठ स्क्वायर प्लस दो टू ए बी दो गुना एक्स गुना साठ, वही हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस तीस स्क्वायर प्लस दो गुना एक्स गुना तीस और यहाँ पर आ जाएगा ये x square plus x square, ये हमारा अलग है। एक्स का स्क्वायर तो हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर प्लस साठ का स्क्वायर छः छंग छत्तीस दो जीरो प्लस दो के गुणा एक्स में दो एक्स, तो यहाँ पर हो जाएगा एक सौ बीस, साठ दूनी एक सौ बीस एक्स बराबर यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस तीन तिया नौ सौ प्लस दो तिया छः साठ एक्स और plus x square, x square plus छत्तीस सौ प्लस एक सौ बीस एक्स, एक एक्स स्क्वायर ये एक एक ये तो क्या हो जाएंगे दो एक्स स्क्वायर प्लस नौ सौ प्लस साठ एक्स। इन सबको हम इधर लेके जाएंगे तो ये सब माइनस के हो जाएंगे, टू एक्स स्क्वायर प्लस नौ सौ प्लस साठ एक्स, ये इधर जाके माइनस एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस सौ माइनस का एक सौ बीस एक्स बराबर जीरो। दो एक्स स्क्वायर में से एक गया तो यहाँ पर बचा एक्स स्क्वायर, एक सौ बीस एक्स में से साठ गए माइनस साठ एक्स, छत्तीस सौ में से प्लस नौ सौ गए तो माइनस सत्ताईस सौ बराबर जीरो। ये हमारे आ गई द्विघात समीकरण।
इसे हम गुणनखंड विधि द्वारा हल करेंगे। यहाँ पर लिख देंगे गुणनखंड करने पर। जब हम इसके गुणनखंड करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, सत्ताईस सौ का जो x का गुणांक है उसमें गुणा करेंगे। सत्ताईस सौ गुणा यहाँ पर x का गुणांक कितना है, एक, तो एक से गुणा कर देंगे, आ जाएगा सत्ताईस सौ। अब इसे हम ऐसे दो भागों में बांटेंगे जिसका गुणनफल तो सत्ताईस सौ आए और यहाँ पर माइनस है तो देखेंगे कि अंतर उनका साठ आए। तो ऐसी दो संख्याएं हैं, नब्बे और तीस। जब हम इनका गुना करेंगे नौ तिया सत्ताईस सौ आ जाएगा और नब्बे में से थर्टी माइनस करेंगे तो हमारा साठ आ जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस नब्बे एक्स माइनस तीस एक्स माइनस सत्ताईस सौ बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर माइनस नब्बे एक्स माइनस माइनस प्लस तीस एक्स माइनस सत्ताईस सौ बराबर ज़ीरो। एक जोड़ा हमारा ये एक ये, इसमें से एक्स कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस नब्बे। यहाँ से प्लस तीस बाहर लेंगे तो इधर तो तीस बाहर आ गया, यहाँ तो एक्स बचा। जब तीस से इसे भाग देंगे तो ये हमारा नब्बे आ जाएगा बराबर ज़ीरो। ये दो बार है तो इसे एक बार लिख लेंगे, एक्स माइनस नब्बे एक्स प्लस तीस बराबर ज़ीरो। फिर से दोबारा ऐसे लिखेंगे, यदि x माइनस नब्बे बराबर ज़ीरो तो x का मान कितना आ गया, नब्बे। इसी प्रकार यहाँ यदि x प्लस तीस बराबर ज़ीरो तो x का मान क्या आया, माइनस के तीस। ये हमारे दोनों x के आंसर हैं। ये वाला आंसर गलत है क्योंकि भुजा की जो लंबाई है वह ऋणात्मक नहीं हो, होगी, इसलिए ये x का मान हम यहाँ पर तीस माइनस तीस नहीं लेंगे। क्वेश्चन प्रॉपर तरीके से लिखेंगे। यहाँ पर क्या लिखेंगे, चूंकि भुजा की लंबाई ऋणात्मक नहीं होती, चूंकि भुजा की लंबाई ऋणात्मक नहीं होती, इसलिए छोटी भुजा की लंबाई कितनी होगी? क्या माना था हमने x, तो x का मान कितना आया हमारा? नब्बे मीटर। और बड़ी भुजा की लंबाई कितनी हो जाएगी? बड़ी भुजा की लंबाई में तीस मीटर जोड़ने पर छोटी भुजा की लंबाई में, तो यहाँ पर आ जाएगा x plus तीस मीटर। X का मान हमारा कितना है? नब्बे प्लस तीस बराबर x कितना है बड़ी भुजा की लंबाई हमारी आ गई एक सौ बीस मीटर। एक हमारा आंसर यह आ गया छोटी भुजा की लंबाई और एक हमारा आंसर यह आ गया बड़ी भुजा की लंबाई। हमारा क्वेश्चन नंबर छः सिक्स आसानी से सोल्व हो गया। उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।